शनिवार को इंद्राबाल विहार पार्क पर आयरोएद शुरू मड़ी आचारी बालकिष्ण के जन्मुत्सों के औसर पर भारत स्वाभीमान समीती के सदस्यों ने नेशुल्क औशदिये पौधों के वित्रड का करिक्रम रखा जिसका शुबारम महापौर सिताराम जैसवाल और पूर महापौर डाक्टर सत्या पांडे ने नागरिकों को अशदिये पौधे वित्रड किया, इस आउसर पर भारत स्वाभीमान समीती के सदस्यों ने अशदिये पौधों की विशेश्टा गुरों और उप्योग के बारे में नागरिकों को जानकारी गरी दी, परमोत कुमार जेतेंदर कुमार सहित समिती के अन्य सदस मौजूद रहे इस सम्मद में गोरफपूर ने उस समाधाता से बात करते हुए जिला परभारी भारस वाभिवान ट्रस्ट हरी नरांधर दूबे और पूर महापौर डॉक्टर सत्या पांडे ने कहा परमोत करते हुए और जो ठाकरतिक दराओं है यह अपना कारी करके हमारे सरी से लखते हुए जमीन लगाई है अगर जमीन वहां लगाना ही नहीं संद्रक्षत करना है एक प्रता चलिए है कि हर पादे जो लगे एक परिन को ब्यक्ति उसे बोद ले और उसे अपने बच्चिया और परिवार के तरह कुछता तो संद्रक्षत करें तभी जाकर करें वाहते संबंदित दूर परते हैं और तीन-चार फट्चे को कीश करके इसका गर्ष अगर्ष अगर्ण करते हैं था तफूरी दूर रती है इसे ऐसे जूरी नहीं बोड़ना इन पूरे दूसरे में परकिकर की इसको जूस्तू बैशते हैं और सरीर के इस्ष्टम को रिण वादी का एक काम करता है पूरे तुसी संबढ़नी तो रोगों को बहुत यादा लाजकारी होता है बाकरेड़ देहाती नाव है बिद्धु जाड़ी वाला है वह फोगा है यह जामून तब बड़ी वाली जामून है जब आउन पाउदर इसका फाकते हैं तो सुगर के रोग सदीर में होता है हर जड़ी मूटी हर दवा का इप्रकिर्थी उसी के अनुसार अपने सदीर की जरुएत के अनुसार जब सेवन करते हैं जड़ी मूटी का एक उद्वे से हैं यह इनकी उत्योगिता को पहचानना और जब पहचानेंगे कि यह लावकर है तो हम इंप सबच प्रकिर्ण करेंगे इस तो अगर एक इंच रोज एक गिलिक रहा करिएगा तो पैर से लेकर के सर तक कोई वोग नहीं होगा या तो मद्वे रूपय का सब्सामेटी टिप्या बनाए हो ले लिए इसको लगाना है तो मद्वे रूपया बरबाद करिए यह तो इसको ले जा पतंजली योगपीट के महामंत्री और पतंजली भी सुभी द्याले के कुलपती आचारे बाल कृष्ण जी का आज जनम दिवस है पूरा पतंजली परिवार एक जड़ी बूटी दिवस के रूप में चार अगस्त को मनाता है इसका एक मात रुद्दे से है कि जड़ी को संड़क्षित करती हैं हमको जीवन देती हैं उनको पहचाने उनके प्रति हमारा इसने है और भाव पैदा हो और फिर से उनका संड़क्षण हो और आई रुबेद को ले करके पूजे सरदय आचारे बाल कृष्ण जी का जो योगदान है इस समय पूरे भारत नहीं पूर और आई रुबेद की जो सेवा एक पुने जीवन उन्हें प्रदान किया है आई रुबेद को जो लगबग सुप्त प्राए एक चिकित्सा ब्योस्ता हो गई थी उसको एक स्वोध के द्वारा नए-नए संसाधनों के द्वारा नए चिकित्सा पद्धतियों को उसमें पुटी दिवस है उसको साकार करने के लिए पातंजली योगपीट के सभी परिवार के सदस्यों ने आज यहां पर वभीकत कई वर्षों से यह कारिकरम करते रहे हैं और मैं आती रही हूं आने पर यह सबसे अच्छा लगता है कि इस दिवस को अगर मनाया तो स्वेम ना मन साथी परियावरण को स्वक्ष रखते हुए हमें पूरे भाए प्रिज्मी को बचाना है तो हमें यह जड़ी बूरी हमारे आसपास हैं इसको हमें पहचाना पड़ेगा इन्हें हमें Services को खांके इसी कर सेवन करके हमस्षर हैं से जड़ी बुटी दिवस के दिन यह संचित कारिक्रम है लेकिन 365 का 365 दिन आप अपने जीवन को एक अच्छे बनाते हुए स्वस्तर रखते हुए अपने अडोस पडोस पूरे परिवार को स्वस्तर रखते हुए पूरे स्वमाज को स्वस्तर रखने के लिए जड़ी बुटीयों का सेवन करें जड़ी बुटीयों के जो पौधे हैं उन्हें जिन्दा रखें पर्यावन को शुद्धर रखने के बहुत बहुत धन्हाँ कुछ